राधे राधे दोश्तों कोगो भी तो पासनम इस तरह में आपका सौगत है आज के इस वीडियो में हम बहुत ही जादा टेस्टी और हेल्दी फ्रूट्स की सबजी बनाएंगे इसे बनाना बहुत आसान है और यह बहुत जल्दी बनके तयार हो जाती है तो चलिए बनाना शि एक अमरूत जिसके बीच हमने हटा के कट कर लिया है सबजी बनाने के लिए हमने गैस पे कढ़ाई रग दी है हम कढ़ाई में दो चम्मच घीरा लेंगे हम खी को मेल्ट होने देंगे आप घी की जगह तेल का भी इस्तिमाल कर सकते हैं हमारा घी गरम हो गया है अब हम इसमे एक चम्मच जीरा डालेंगे बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च डालेंगे और हलका सब भून लेंगे अब हम इसमें कटे हुए केले डालेंगे कटे हुए अमरूत डालेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे एक मिनिट तक भून लेंगे एक मिनिट हो गए हैं अब हम इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे स्वादनुसार नमक डालेंगे और अच्छी तरीके से मिला लेंगे अब हम इसमें अनार के दाने डालेंगे और अच्छी तरीके से मिला लेंगे हम इन सभी चीजों को एक मिनिट तक लोटू मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे एक मिनिट हो गए है अब हम इसमें एक कप पानी डालेंगे और चला लेंगे अब हम इसे पाच मिनिट के लिए ढखके पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे पाच मिनिट हो गए है अब हम इसमें एक छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे एक चमज भूना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और अच्छी तरीके से मिला लेंगे हमारी सबजी तयार है अब हम गैस को बंद कर देंगे और सबजी को सफ करेंगे हमारी हेल्दी फ्रूट्स की सबजी तयार है आप देख सकते हैं यह कितनी टेस्टी लग रही है इस रेसिपी को आप घर में जरूर ट्राइक कीजेगा और कमेंट बॉक्स दे मुझे बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आये हो तो प्लीस मेरे वीडियो को लाइक करिए श